दोस्तों, जब हम किसी व्यक्ति को मोदी केयर जैसा सिंपल बिजनेस बताते हैं तो आखिर उनको जो है मोदी केयर का बिजनेस समझ में क्यों नहीं आता, नेटवर्क मार्केटिंग बिजनेस समझ में क्यों नहीं आता। आज दोस्तों हम इसी के ऊपर बात करने वाले हैं कि ऐसा क्यों होता है कि हम मोदी केयर का जब बिजनेस किसी व्यक्ति को बताते हैं तो इतना सिंपल बिजनेस आखिर लोग समझ क्यों नहीं पाते। इसको जो है फ्रॉड बिजनेस या मेंबर बनाने वाला ये सब कह के जो है इसको नकार देते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको एक कहानी सुनाना चाहता हूँ, जिस कहानी को सुनने के बाद आपको अपने आप ही पता चल जाएगा कि आखिर लोग इसको क्यों नकार देते हैं। दोस्तों एक बार की बात है, एक लड़का गोवा घूमने के लिए जाता है। वहाँ जाने के बाद वो एक बार समंदर के किनारे, पहली बार समंदर के किनारे गया और जाने के बाद उसने देखा कि यहाँ तो बहुत सारा पानी है। तो वो कई दिन तक वहाँ तक घूमने लगा और देखने लगा कि आखिर इसके अंदर कितना पानी है, इसकी गहराई कितनी है। ये दूर से ही खड़े होकर जो है उसको देखा करता था कि आखिर इस, इस समंदर की गहराई कितनी है, इसके अंदर कितना पानी है। तो कुछ दिन बाद जो है उसको समझ में आया कि इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा पानी है और इसके अंदर जो है बहुत ज़्यादा गहराई है। दोस्तों जब वो वापस अपने गांव गया तो गांव जाने के बाद वो अपने मुखिया के पास जाता है। मुखिया पर जाने के बाद वो उनको कहता है कि मुखिया जी मैं आपको गोवा ले जाना चाहता हूँ, शहर ले शहर ले जाना चाहता हूँ। वहाँ पर जो है मैं आपको समंदर दिखाना चाहता हूँ, उसके अंदर जो है बहुत ज़्यादा पानी है। तो मुखिया जो है कभी भी शहर गया नहीं था, उसको वो हमेशा शुरू से लेके बचपन से लेकर अभी तक बुढ़ापे तक जो है गांव में रहा है, मतलब शहर से कभी भी बाहर निकला ही नहीं। तो शहर में बाहर नहीं निकला तो उसको पता भी नहीं था कि समंदर आखिर होता क्या है। तो वो उस लड़के से कहने लगा कि मैं तो बहुत जानकार हूँ, मेरी इतनी ज़्यादा उम्र हो गई है, तो आखिर उस समंदर में कितना पानी होता होगा। तो उस लड़के ने कहा बहुत सारा पानी होता है। तो मुखिया ने कहा कि कितना पानी होता है, एक टैंकर के बराबर पानी होता होगा। तो उसने कहा नहीं, एक टैंकर नहीं होता। तो उसने कहा दस टैंकर के बराबर पानी होता होगा। तो तो उस लड़के ने कहा कि नहीं, दस टैंकर से भी ज़्यादा पानी होता होगा। तो उसने कहा चल एक कुएं के बराबर पानी होता होगा। तो उसने कहा एक कुएं से भी ज़्यादा पानी उसके अंदर होता है। तो वो कहता चल दस कुओं के बराबर पानी होता होगा। कहता दस कुएं से भी ज़्यादा उसके अंदर पानी होता है। तो मुखिया कहता है चल जो है नदी के बराबर पानी होता होगा, नदी तो हमारे गांव में भी बहती है, उसके जितना पानी होता होगा। तो उसने कहा नहीं, एक नदी से भी ज़्यादा पानी है। तो मुखिया ने कहा चल दस नदियों को मिला ले, जितना दस नदियों में पानी होता होगा उतना जो है समंदर में पानी होगा। तो उसने कहा नहीं, उससे भी ज़्यादा है। तो उसने उसको कहा यार तू मुझको बेवकूफ़ बना रहा है, क्योंकि मेरी उम्र इतनी ज़्यादा हो गई है, दस नदियों से ज़्यादा पानी मैंने देखा नहीं है। सबसे बड़ी नदी तो हमारे यहाँ बहती है, उसमें इतना सारा पानी और तू कह रहा है दस नदी से भी ज़्यादा पानी है। तो लड़के ने कहा कि मैं आपको कैसे समझाऊँ, वहाँ पर जो है दस नदियाँ क्या सौ नदियों से भी ज़्यादा पानी है। तो दोस्तों इसी तरीके से जब हम किसी व्यक्ति को जो है मोदी केयर का बिजनेस प्लान बताते हैं, वहाँ से उनको लाखों रुपया कमाने की जब हम बात बताते हैं किसी व्यक्ति को, तो उसको विश्वास नहीं होता। क्योंकि आदमी जो है, आदमी को अगर आप लोगों को 10 से बीस हज़ार रुपये कमाने की बात समझाओगे तब उनको विश्वास हो जाएगा, लेकिन लाखों रुपया जब आप कमाने की बात बताओगे तो उनको विश्वास ही नहीं होगा, क्योंकि लोगों को ये विश्वास ही नहीं हो पाता कि हम जो है काम करके लाखों रुपया कहीं से कमाया जा सकता है। उनको ये विश्वास हो जाए कि यार नौकरी करके 20 से पच्चीस हज़ार रुपये तक का मैं कमा सकता हूँ, लेकिन अगर लाखों में कमाने की बात करोगे तो उनको समझ में ही नहीं आएगा। लेकिन दोस्तों अगर उस मुखिया को जो है साक्षात ले जाके उस समंदर के दिखाया जाता है तो वो विश्वास करता कि नहीं करता कि हाँ इतना पानी है। तो इसीलिए जो है जब भी आप लोगों को प्लान बताओ, मोदी केयर का बिजनेस प्लान बताओ, तो दोस्तों उस समय लोग आप पे विश्वास नहीं करेंगे। लेकिन आप जो है बड़ी बड़ी सेमिनार, बड़े बड़े मीटिंगों में जब उनको ले जाके उनको लड़ आदमियों को दिखाओगे कि हाँ ये जो है लाखों रुपया कमा रहे हैं, तब उनको जरूर विश्वास हो जाएगा। तो जब भी अगर आपको किसी व्यक्ति को विश्वास दिलाना है तो जो है उनको आप बड़ी मीटिंगों से अटैच करो।